यूपी चुनाव से पहले शिक्षकों की बंपर भर्ती की तैयारी। UPTET का भी होगा जल्द आयोजन। Uttar Pradesh Teacher Recruitment 2021 उत्तर प्रदेश में शिक्षकों की भर्ती के लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। इस भर्ती में पदों की संख्या पचास हजार से भी अधिक होने की उम्मीद है। सरकारी टीचर बनने की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों को जल्द ही बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। उत्तर प्रदेश सरकार शिक्षकों की बड़े पैमाने पर भर्ती की योजना बना रही है और विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसके लिए जल्द ही नोटिफिकेशन भी जारी किया जा सकता है। राज्य में इस वक्त शिक्षकों के बहुत सारे पद खाली हैं और राज्य सरकार चुनावों से पहले इन पदों को भरने की भरपूर कोशिश कर रही है। अभ्यर्थियों को शिक्षक भर्ती से संबंधित सूचनाओं के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नजर बनाए रखनी चाहिए। इस भर्ती में पदों की संख्या को लेकर कोई स्पष्ट जानकारी सामने नहीं आई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने बेसिक शिक्षा परिषद में 51,112 रिक्तियों का हलफनामा दाखिल कर सुप्रीम कोर्ट को इस बारे में जानकारी दी थी। साथ ही सरकार की तरफ से ट्विटर के माध्यम से भर्ती की घोषणा भी की गई थी। जबकि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जून 2021 को हुए पीएबी की बैठक में केंद्र सरकार को प्रदेश में तिहत्तर हजार सात सौ ग्यारह खाली शिक्षक पदों की जानकारी दी गई है। इसलिए इस भर्ती में पदों की संख्या को लेकर पूरी जानकारी नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ही सामने आ पाएगी। राज्य में होने वाली शिक्षक भर्ती में आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों का उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET में उत्तीर्ण होना आवश्यक किया जा सकता है। इसलिए अभ्यर्थियों में यह सवाल उठना लाजमी है कि UPTET का आयोजन कब किया जाएगा। UPTET के आयोजन के संबंध में यह जानकारी सामने आ रही है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने 28 नवंबर को आयोजित करने का प्रस्ताव भेजा है। अगर सब कुछ सही रहता है तो इसके लिए शिक्षा विभाग अगले हफ्ते तक नोटिफिकेशन भी जारी कर सकता है।